इस देश के हर अदमी के सेफटी के वासे जो उनों फिट करे हमारा फरस था हमें करनार को हमरे मजेता के एक सेट अप में यह हमारा हम तमाम एक हैं यह हमारा नैशनल लास है और इस लास को हम तमाम महसूस करते हैं इंदो मुसल्मान की जो बॉंडिंग है मजबूत हो रही है यह पूरा देश को बहुत बड़ा लुखसान है तर इंडिपंडेंस कर लेके आए हैं राजयसुवा कर लेके आए हैं यह इधर मेल विला भाहिचारा का कम्यल हॉर्मनी सेंटर वजीदेत अहाँ हालही में आर्मी के अवल सी डी एस बिपिन रावत उनकी एहलिया और दीगर अफरात की एक चोपर क्रैश में मौत वाकिया हुई इस सानिहा को दर्दनाक करार देते हुए शहर के मत्ती केरे की मस्जिद ताहा के आहते में हादसे में हलाक हुए जवानों की याद में एक मुक्तसर खराज अकीदत का प्रोग्राम मुनाकिद किया गया इस ताजियती इजलास में हिंदू, मुस्लिम वो मसीحी ब्रादरी से तालुक रखने वाले कई एहम शख्सियात ने शिर्कत की और चौपर क्रैश में हलाक होने वालों को खराज अकीदत पेश की इस मौके पर मस्जिद ताहा के जमेदारान वा अक्षिल करनाट का महमदीयर करनाडवेदी के के सदर समी उल्ला खान ने विपिन रावत की मौत को मुल्क का बड़ा नुकसान खरार दिया हमारा चीफ अफ आर्मी, एर पॉर्स, नेवी, इंडियन आर्मी के जो चीफ थे जो हादिसा जो हुआ उसमें घंडोनेस तिज़ के हर रदमी के सेफटी के वाथ से जो उन्हों उनों फिट करे हमारा फरस था हमें करनार को हमरे मज़ीद आता के एक setup में हमें देश के chief of army हैं ये तीन centers के chief हैं कि हमारी फरस है इधर independence कर लेके आए राज़ो सुभा कर लेके आए ये इधर mail विला आप बाहिचारा का कमिनल हॉर्मने सेंडर मज़ीद आता है तुसरे लोग भी करना है एक मसेज़ जाना है मुसल्मान भी ये दुक में शामिल है एक मसेज़ जाना है एक मस्जिद के एहाते में जहां पर एक खिराज अकीदत का जो प्रोग्राम हिंदुस्तान की the first cds का जो एकसिडेंटल मौत जिसको लीड किया एक नॉन मुसलिम हिंदु ने फिर उसमें क्रिस्टिन भी चामिल थे एक मुसलिम एक वेहतरी मेसेज है जो सारे हंदुस्तान के कोने कोने तक जाएगा कि यह हमारा हम तमाम एक हैं यह हमारा नैश्नल लस है और एस लसको हम तम तमें महसूस करते हैं एक है ऐसे खिराज़ दे अखीदत पेश करें और इस से हिंदु मुसल्मान की जो बॉंडिंग है मजबूत हो रही है एक एलिकाफ्टर हासे में उसके दुर घटन में वो मौत होगी उनकी ये बहुत दुक है और ये पूरा देश को बहुत बड़ा लुखसान है ये भराई करना हमारा बहुत दुका ये है एटीवी भारत के लिए बिंगलोर से रफीक जबार की रिपोर्ट